हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में मैं आपको कौन से gearbox में किस तरह का लुब्रिकेंट यूज़ किया जाता है, यानी कि कौन से ग्रेड का ऑयल यूज़ किया जाता है, इस टॉपिक पर मैं बात करने वाला हूँ। दोस्तों, इंडस्ट्रीज़ में कई प्रकार के गियर बॉक्सेस अवेलेबल होते हैं। किसी gearbox में हाई टॉर्क होता है, किसी gearbox में हाई स्पीड होता है और किसी gearbox में लो स्पीड हाई टॉर्क होता है और किसी gearbox में हाई स्पीड होता है। तो जो लो स्पीड वाला gearbox होता है, लो स्पीड वाला जो gearbox होता है वहाँ पे जनरली हाई टॉर्क होता है और हाई लोड होता है, जिसमें स्पेशली वर्म gearbox होता है, worm and worm gear box होता है, रिडक्शन gearbox होता है और प्लानिटरी gearbox होता है। इस तरह के गियर बॉक्सेस होते हैं जिसमें हाई टॉर्क होता है और लो स्पीड होता है। यहाँ पे जनरली जो लुब्रिकेंट यूज़ किया जाता है, यानी कि gearoil यूज़ किया जाता है, बेसिकली उसमें हाई एफिशिएंट लुब्रिकेंट का यूज़ किया जाता है और इसमें स्पेशली एक्सट्रीम प्रेशर प्रॉपर्टी होना चाहिए, एंटी वियर प्रॉपर्टीज़ होना चाहिए जो कि वियर प्रोटेक्शन कर सके और स्पेशली जो यह लुब्रिकेंट है यह एक thick film lubrication thick film create कर सके, यह इसका प्रॉपर्टी होना चाहिए। तो इसके लिए जो यस इस टाइप के जो gearbox होते हैं, यानी कि हाई टॉर्क और लो स्पीड वाला जो gearbox होता है जो हाई लोड बियर कर सकता है, ऐसे gearbox, वहाँ पे generally high viscosity grade lubricant use किया जाता है। जनरली VG320 या फिर उससे ज़्यादा वाला जो लुब्रिकेंट होता है gear oil viscosity grade 320, viscosity grade 460, इस तरह का जो लुब्रिकेंट होता है वहाँ पे यूज़ किया जाता है। अब हम बात करेंगे हाई स्पीड वाला gearbox में कौन से लुब्रिकेंट का यूज़ किया जाता है। जो हाई आरपीएम वाला gearbox होता है वह जनरली स्पिंडल gearbox हो गया, ट्रांसमिशन हो गया और अदर कई प्रकार के गियर बॉक्सेस है जिसमें हाई आरपीएम होता है। तो जहाँ पे हाई आरपीएम होता है वहाँ पे normally low viscosity grade lubricant का यूज़ किया जाता है, जिसमें viscosity grade 10, viscosity grade 15, viscosity grade 22, viscosity grade 32, viscosity grade 46, viscosity grade 68, viscosity grade 100, इस तरह के जो लो विस्कोसिटी ग्रेड लुब्रिकेंट होता है वह हाई आरपीएम gearbox में यूज़ किया जाता है। अब बात यह है कि हाई आरपीएम वाला जो gearbox होता है यहाँ पे हम हाई विस्कोसिटी ग्रेड लुब्रिकेंट क्यों यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि जो हाई आरपीएम वाला gearbox होता है यहाँ पे अगर हमने हाई विस्कोसिटी ग्रेड लुब्रिकेंट का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे जो हाई विस्कोसिटी ग्रेड लुब्रिकेंट होता है वह जल्दी फ्लो नहीं होता है, इसका फ्लो कम होता है। तो इसके वजह से हर जगह पे लुब्रिकेंट ना सर्कुलेट होने की वजह से लैक ऑफ Lubrication हो जाएगा और जिसके वजह से गियर्स हो गया, बियरिंग्स वगैरह हो गया, यह डैमेज हो सकता है और आपका gearbox फेल हो सकता है। तो और दूसरी बात यह है कि जो इसका विस्कोसिटी ग्रेड ज़्यादा होने की वजह से लुब्रिकेंट के अंदर इंटरनल फ्रिक्शन होता है, जिसकी वजह से जो बहुत ज़्यादा पावर लॉसेस होता है और इसलिए जो हाई आरपीएम वाला gearbox होता है यहाँ पे high viscosity grade lubricant recommended नहीं होता है और यहाँ पे लो विस्कोसिटी ग्रेड लुब्रिकेंट का यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको दिए गए इन्फॉर्मेशन समझ आई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।